अभी तक का सबसे लंबा धरना, अभी तक के सबसे लंबी लड़ाई, अभी तक के सबसे बड़ा संघर्ष किस महिला ने राजधानी में किया, आप सभी लोग जानते होंगे। और हम बात कर रहे हैं शिक्षा मित्रों की अध्यक्ष उमादेवी के बारे में। मैं अमित आपका स्वागत करता हूं H T news dot co dot in में। आज आपके सामने पेश है एक स्पेशल रिपोर्ट जो हमारे संवाददाता विक्रम जी ले करके आए हैं। आपको दिखाते हैं पहले, फिर उसके बाद आपसे बात करते हैं।
धरने का आज कौन सा दिन है, कितने दिन हो चुके अभी तक धरने के, और क्या रणनीति है आगे की? जैसे कि आप बताती रहती कि हम आर पार की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं, तो किस तरह से तैयारी हो चुकी है शिक्षा मित्रों की?
जी। मेरे भाई, धरने का 190 दिन आज पूरे हुए। और रही बात आर पार का जो आप पूछ रहे हैं, वो बिगुल मैंने दीपावली के दिन, जिस दिन हाई पावर कमेटी का निर्णायक मोड़ आना था, उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा जी ने कहा था कि दीपावली के दिन आप लोगों के घरों में खुशियों का दीपक जलेगा। उस मीटिंग को यदि मैं याद करती हूँ तो वो वादे भी झूठे, संकल्प पत्र झूठा, घोषणा पत्र झूठा, मंच पे बोले गए बयान झूठे, मंच पे दिए गए भाषण झूठे, गलियों में बोले गए प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र नाथ पांडे जी का सारा बयान झूठा और खुद हाई पावर कमेटी का निर्णायक मोड़ भी झूठा। इन सारे झूठ के पुलिंदों का अगर मैं बात करूं तो इनके बीच में मुझे जब मौका मिला कि अब ये अपनी बात पे खरा नहीं उतरेंगे, मैंने आर पार का बिगुल बजाया। आर पार के बिगुल में देखे 18 तारीख तक तो मैंने अपने किसी भी भाई बहन को आवाज़ ही नहीं दिया, क्योंकि 18 तक पेपर था, मेरे भाई बहनों के दिमाग में था कि हम पेपर देंगे। मैंने उन्हें आज़ाद किया कि ठीक आप पेपर दे के खाली हुई है। अब एक दिन खाली मुझे मिला है मीटिंग का, मीटिंग की शुरुआत हो चुकी है और रणभेरी बजी है। उस रणभेरी के संगम में पूरे विश्व के लोग समर्थन जिन्होंने मुझे दिया है वो उतरने को तैयार है। सभी का आह्वान मैंने किया है और निर्णायक मोड़ पर मैं ला के खड़ा की हूँ। जो सम्मान गवर्नमेंट हमारा यानी जनता का न कर सके, उस गवर्नमेंट को शासन में हक नहीं है कि वो कुर्सी में बैठे। रही बात पेट की रोटी के लिए जहाँ इतना सारा कोहराम मचा हो, मौत का तांडव जहाँ वो नृत्य कर रहा है जिसे कि देखने के बाद मातम पसर जा रहा है, और उसके बाद भी बीजेपी की चुप्पी समझ से परे है। जो बीजेपी बड़े-बड़े वादे करती है और दूर के ढोल सुहावन दिखाती है और सबको योग्य साबित करने की कोशिश करती है, तो ये जितने कार्यक्रम हुए हैं उन कार्यक्रमों में आज तक बीजेपी का एक भी सफलता नहीं मिली, तो अयोग्य कौन? शिक्षा मित्र के स्वयं बीजेपी, जिस बीजेपी ने अपने किसी भी वादे को खरा साबित नहीं किया, जिस बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र को पूरा नहीं किया, जिस बीजेपी ने अपने भाषण को नहीं निभाया।
जब तक आपसे काम लेना था उनको तब तक आप योग्य थे, और जिस दिन आप काम
हाँ, क्योंकि जब हमारा चयन हुआ 1999 में, उस समय भी गवर्नमेंट बीजेपी की ही थी।
जी।
मुख्यमंत्री हुआ करते थे कल्याण सिंह जी। कल्याण सिंह जी आज के डेट में राजस्थान के राज्यपाल हैं। क्या बीजेपी को नहीं चाहिए? क्या हम एक बार उनसे भी तो पूछे।
कितने प्रदेशों में अभी जो व्यवस्था आप बता रहे हैं, जिनकी आप मांग इतने दिनों से कर रहे हैं, कितने व्यवस्था में ये, कितने प्रदेशों में ये व्यवस्था लागू हो चुकी है?
देखिए, सभी प्रदेशों ने सर पे तिलक लगाया था।
जी।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी ने भी सर पे तिलक लगाया।
जी।
लगाने के बाद बीजेपी गवर्नमेंट ने, जबकि new बीजेपी नहीं रखी थी, पढ़े लिखे योद्धाओं को, युवाओं को बीजेपी ने गाँव में ही नौकरी देने का जो रोजगार देने का जो क्रम शुरू किया, उस रोजगार के तहत बीजेपी ने पढ़े लिखे लोगों को बेवकूफ़ बना दिया।
जी।
20 साल की सेवा के बाद स्वयं बीजेपी की गवर्नमेंट ने राजनीतिक षड्यंत्र के तहत बाहर निकालने का रास्ता तय किया और नाम इन्होंने दिया कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा किया है। यदि कोई गवर्नमेंट जनता के हित की बात लेके अगर माननीय न्यायालय के पास जाती तो शायद ये दुर्भाग्य न होता और इतनी मौतें न होती, मेरे घर में कोहराम न मचता, न तांडव आता। नहीं गई बीजेपी, चुप्पी साधे रही। अब देखिए अड़सठ हज़ार पाँच सौ में दौड़े दौड़े फिर रही है बीजेपी, लेकर के दौड़ रहे हैं ये मामले को।
जी।
आज आप क्यों जा रहे हो किसी भी मामले को लेकर के? बीएड वालों के लिए क्यों आप जा करके नया रूल बना के खड़े हो जा रहे हो? जब माननीय न्यायालय ने कह दिया कि बीएड वाले अब बीटीसी या प्राइमरी में नहीं पढ़ाएंगे, तो आप क्यों लेके आ रहे हो उनके लिए भाई एनसीटीई के द्वारा रास्ता खोल करके? बंद रखिए उसी को। लेकिन इन्होंने तो अपने स्वार्थ को देखा, अपने हित को देखा और इन्होंने मारा अगर बेमौत तो शिक्षा मित्र परिवार को। लेकिन मैं चुप नहीं रही, मैंने आवाज़ बखूबी, आप मीडिया बंधुओं ने सर पे ताज लगाया, लगाने के बाद आपने पूरे विश्व को एहसास करवा दिया मेरी आवाज़ को उठा करके कि नहीं, अयोग्य शिक्षा मित्र नहीं, शिक्षा मित्र को अयोग्य के पैमाना मापने वाले स्वयं अयोग्य थे, जो कि 20 साल के अनुभव के बाद भी उन्होंने योग्यता का पैमाना नहीं माप पाए, जबकि वो खुद 10 साल की योग्यता के बाद सुप्रीम कोर्ट का जज बने। तो आपके 10 साल का अनुभव मायने रखता है, हमारा 20 साल का अनुभव मायने नहीं रखता है।
जैसा कि अभी एग्ज़ाम पेपर भी हुआ था शिक्षा मित्रों को, तो क्या रिजल्ट रहा है, किस तरह से, मतलब क्या उत्साह रहा है एग्ज़ाम को लेकर?
देखिए, जो बेमौत मर रहा है वो कितना उत्साह रखेगा मेरे भाई।
बिल्कुल।
जिसके घर में मौत का तांडव पसरा हो वो क्या पेपर देगा, क्या खाना खाएगा, क्या खुशियाँ मनाएगा। हम तो अधमरे हो चुके हैं, हम तो दूसरे के सहारे जी रहे हैं। ये जो चल रहे हैं मेरे भाई बहन ना, वो अपने माता की पिता की देन है जो आज जीवित है। नहीं, हमारा खुद का कुछ भी नहीं है। हमारा तो जो न्याय था, हमारी जो मार्कशीट थी, जो हमने भी चालीस साल की पैंतालीस साल के उम्र में जो हमने पूरा किया था, उसको अयोग्य कह के हमको ऐसा स्लो जहर दिया गया, पॉइजन, कि हम अयोग्य का जैसे ही कलंक का ठप्पा लगा हमारे ऊपर, हम तो ऐसे ही मर गए। वो अयोग्य को लेकर के हम गली चौराहे नुक्कड़ पे हमको तिरस्कृत किया गया। कौन ऐसा था जो पहले इस चीज़ को समझ पाता था? सब लोग कहते थे अरे वो माननीय न्यायालय ने किया है, जबकि मैंने आवाज़ उठाई और मैंने लोगों को एहसास कराया, उन बीजेपी के योद्धाओं को एहसास कराया जो बीजेपी के योद्धा दरवाज़ा बंद कर लेते थे शिक्षा मित्रों के पहुंचने पे। शिक्षा मित्रों का नाम सुनते ही वो हटवा देते थे अपने लोगों से, प्रशासनिक लोगों को लगा करके। मैंने उन्हें विवश किया कि बुला करके अयोग्य का चेहरा देखो,
आज जो सरकार है वो हर विषय पे बात करती है, लेकिन शिक्षा मित्रों पे बात क्यों नहीं करती?
क्योंकि वो राजनीतिक षड्यंत्र है ना।
जी।
राजनीतिक षड्यंत्र के तहत उन्होंने हमको बाहर का रास्ता दिखाया तो क्यों बात करेंगे।
जी।
और मैं उनसे बखूबी लेना जानती हूँ, आर पार का बिगुल बजाई हूँ।
मुख्यमंत्री भी शिक्षा मित्रों पे कोई टिप्पणी नहीं करते, शिक्षा मंत्री भी कोई टिप्पणी नहीं करती, शिक्षा विभाग के निदेशक भी कोई टिप्पणी नहीं करते, क्यों?
इसके लिए तो एक तरफ से भाई आप लोग खड़े होके यही चीज़ उनसे क्वेश्चन करते कि आप सारा डिपार्टमेंट देख रहे हो, ये डिपार्टमेंट कौन देखेगा?
तो जब वो बात ही नहीं करते इस विषय पे, वो बाइकाट कर देते हैं, तो किस तरह से?
तो यदि वो बात नहीं कर रहे तो कहीं ना कहीं अंदर से ढोल में पोल है।
जी बिल्कुल।
आप इस चीज़ का तो एहसास कर लीजिए कि इन्होंने कहीं ना कहीं हमारे साथ अन्याय किया है। और इस
कहीं ना कहीं जो शिक्षा विभाग के प्रमुख लोग हैं जिनके द्वारा ये कार्यक्रम होना है, वो भ्रष्ट हैं, कहीं ना कहीं करप्शन है इसमें।
देखिए, अगर करप्शन ना होता तो इतना मौत के तांडव के बाद एक शोक संवेदना भी नहीं आई है बीजेपी के तरफ से।
जी।
कैसे आप मानेंगे कि करप्शन नहीं था? क्या मानव संवेदना भी हीन हो चुकी थी? कोई भी हो, चाहे जुड़ा हो ना हो, अगर मृत्यु हुई है उस व्यक्ति की तो आह, दर्द, तकलीफ किसी भी व्यक्ति को होती है। क्या बीजेपी के ही ऐसे लोग हैं जिन्होंने शिक्षा मित्रों के मौत पे कोई दर्द नहीं आई? और हजार के करीब लाशें उड़ गई, वो चुप्पी साधे रहे और आज भी अनजान बन के चला रहे हैं। मैं तो इतना कहूँगी अपने भाई बहनों से कि घर से बाहर निकलिए, लड़ने के लिए तैयार रहिए। बिगुल में बजा चुकी हूँ, जिस दिन मेरी आवाज़ पहुँचे उस दिन ही घर छोड़िएगा, उससे पहले घर न छोड़िएगा। किसी के बहकावे में ना आइएगा, न गद्दारों के छलावे में आइएगा, न ऊंचे ऊंचे ख्याल और पकवान जो पुलाव पका रहे हैं उनके पुलाव के खुशबू में जाइएगा। अपना इंतजार करिए, आर पार की लड़ाई के मिशन में आप तैयार रहिए। मैं आवाज़ दूंगी चौरानवे पंद्रह चौवालीस उन्नीस पच्चीस, नौ चार एक पाँच चार चार एक नौ दो पाँच, nine four one five four four one nine two five. ये मेरा व्हाट्सअप और कॉलिंग दोनों नंबर है। तिरानवे पैंतीस पैंतालीस तिरपन पैंतालीस, nine three three five four five five three four five, ये ओनली कॉलिंग नंबर है। मुझे समर्थन दिए गए सभी भाई बंधुओं का आभार, जितने भी मेरे शुभचिंतक हैं सबको तहे दिल से आभार, मीडिया बंधुओं को आभार। अपने भाई बहनों को कि आप मौत को ना चुने, तैयार रहे आने के लिए। रणनीति बना रही हूँ, बन के तैयार हो चुकी है, आप तक पहुँचेगी, आप तैयार हो जाइएगा। जिन भाई बहनों को जो संदेश दी हूँ उस संदेश को फॉलो करें, आगे बढ़े, आगे की रणनीति तय होगी और आर पार की लड़ाई मिशन कामयाब होगा। आपको विजयश्री मिलेगी, ये मेरा वादा। बिना सम्मान लिए घर वापस नहीं जाऊंगी, ये आप लोगों से वादा। धन्यवाद।
तो जैसा कि आपने देखा कि उनसे आप हमारे संवाददाता रूबरू हुए, उनकी समस्याओं से, उनकी बातों से और अभी तक के उनके संघर्षों से। कितना लंबा संघर्ष रहा उमादेवी जी का, आप इस बात को कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और सभी शिक्षा मित्रों से हमारे ht news चैनल की और हम मेरी खुद की आपकी एक आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब करिए और हमारी खबरों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि जब आपकी बात लोगों तक के पहुंचेगी तभी आपकी लड़ाई और मजबूत बनेगी। इसके लिए आप तुरंत हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको जैसा कि हम लोग हेडिंग में और हर जगह लिख देते हैं कि हमारा फेसबुक पेज है, तो उसके ऊपर भी लाइक करके और अपनी खबर को शेयर करना मत भूलिए।